Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने Redmi Note 11 Pro के फ़ोन में नोटिफिकेशन पैनल में अपना फ़ोटो कैसे लगाएंगे। नोटिफिकेशन पैनल में जब आप अपना फ़ोटो लगा देंगे तो आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने में लगेगा। सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन करिए, यहाँ पे आपको सर्च करना है power set pro APK। Power set pro APK search करने के बाद सबसे पहले लिंक पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पे फिर से कुछ जो नया पेज ओपन होगा तो यहाँ पे चार जो है वर्जन है, सबसे लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करने के लिए सबसे ऊपर वाले पर क्लिक करना है। पावर सेट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। एपीके का ऑप्शन आ गया, चार एम बी का एप्लीकेशन है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से मिल जाता है डाउनलोड का ऑप्शन, डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे हम लोग डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे यहाँ पे डाउनलोड होने लगेगा। यहाँ पे आप लोग देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ गया। फिर से हम जो है डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद ओके का ऑप्शन दिखाएगा, यहाँ दिखा दिया। अभी ओके का ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब ये हमारे फ़ोन में डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ आप देखेंगे राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड के ऑप्शन पर जाएंगे। यहाँ पे देख पाएंगे कि हमारी जो फाइल यहाँ पे आ चुकी है, डाउनलोड हो चुकी है। हालांकि आप notification bar में भी क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, यहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। चाहे जैसे आप लोग इसको यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। इसके बाद फाइनली अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। तो फाइनली हमारे फ़ोन में ये एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। बट यहाँ पे आप लोगों को तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, डुअल सिम एक्सेसिबिलिटी नोटिफिकेशन। तो आपको नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पावर सेट बंद है, इसको ऑन करेंगे, नोटिफिकेशन के लिए इसको परमिशन देंगे। इसके बाद आपको बैक आना है यहाँ पे। इसके बाद आप लोगों को कैंसिल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Not running यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारे फ़ोन में रन नहीं कर रहा है, इसको हम क्लिक करेंगे, यहाँ से ऑन कर लेंगे, यानी इंस्टॉल सर्विस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे पावर सेट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, ऑफ करें, ऑफ है तो इसको यहाँ से अलाउ कर देंगे, ऑन कर देंगे। अब आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप लोग देखिएगा आपके फ़ोन में ये रनिंग करने लगा। अब यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, कलर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे बैकग्राउंड जो है इमेज का ऑप्शन है, कस्टम बैकग्राउंड इमेज, इस पर क्लिक करेंगे। सेलेक्ट का ऑप्शन देगा, सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। और जैसे सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपसे पूछा जाता है आपका जो है फ़ोन, सॉरी जो है फ़ोटो कहाँ पे है, उस जो है ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। गैलरी वगैरह में तो है, गैलरी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारी गैलरी के सारे फ़ोटो देखने लग जाते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सारे एल्बम दिख रहे हैं। किसी भी एक एल्बम पर क्लिक करेंगे जिसमें आपने अपना फ़ोटो रखा हुआ है उस पर क्लिक करेंगे और जिस भी फ़ोटो को अप्लाई करना चाहते हैं उस फोटो पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर तमाम फ़ोटो आप लोगों के सामने शो हो रहे हैं। चलिए आप लोगों के सामने लाइव प्रूफ अप्लाई करके दिखा दे रहा हूँ। किसी भी एक फ़ोटो पर हम क्लिक करते हैं और उसको यहाँ से क्रॉप भी कर लेंगे। अलाउ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे क्रॉप करने का ऑप्शन आ जाएगा। जितना एरिया आप लोग अपने notification bar में लगाना चाहते हैं उतना एरिया आप लोगों को यहाँ से क्रॉप कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे फाइनली मैं आप लोगों को स्लाइड करके दिखा दे रहा हूँ अपना notification bar. यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारे फ़ोन में notification bar में हमारा फ़ोटो सेट हो चुका है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।